दोस्तों, अब हमारे अगले स्पीकर है जो दिल्ली से पुणे का दिल जीतने के लिए आए हैं। दोस्तों, उन्होंने अपनी करियर की शुरुआत सिर्फ सोलह सौ रुपये महीना तनख्वाह से की थी। आज वो हर महीना दो से ढाई लाख रुपए का चेक कलेक्ट कर रहे हैं लाइफ इंश्योरेंस कॉरपोरेशन से। उनकी धर्मपत्नी जो सात सौ रुपये तनख्वाह लेके कुछ स्कूल में टीचर करके काम करती थी, आज वो उनको ऑफिस संभाल रही है जहां सात स्टाफ है और कम से कम सात हजार सैलरी वो स्टाफ को देते हैं। सो एक बार जोरदार तालियां K M Sharma जी के लिए। ऐसे हमारे ये बहुत ही बढ़िया जोड़ी जो एक साथ बिजनेस कर रही है, एक दूसरे को सपोर्ट कर रही है और अपने बिजनेस में सक्सेस पा रही है। लास्ट तीन साल से कंटिन्यूअस MDRT है और इस साल, आज तारीख है बीस जून, ऑलरेडी उन्होंने दो MDRT कंप्लीट कर दिए हैं। ऐसे successful agent from Delhi, I would like to invite Mister K M Sharma and Mrs Anita Sharma. और मैं उद्धव जी से विनती करूंगा तुलसी का वृंदावन देके उनका सम्मान करें।
गुड आफ्टरनून फ्रेंड्स, मैं अनीता शर्मा दिल्ली से।
नमस्कार दोस्तों, जय महाराष्ट्र, जय महाराष्ट्र। फ्रेंड्स, मैं K M Sharma दिल्ली से आप सबके बीच में हूं। हम लोग परसों फ्राइडे को इधर आ रहे थे तो मेरी वाइफ बहुत नर्वस थी कि मैं इतने सारे लोगों के बीच में क्या बोलूंगी, नई जगह जा रही हूं। और मेरा इतना ही कहना था, हमारा इंस्टीट्यूट एक परिवार है, हम सब भाई बहन हैं। आप ये सोच के चलिए कि हमारे एक दोस्त के बच्चे की शादी है, हम उस शादी में घूमने फिरने जा रहे हैं।
फ्रेंड्स, दिल्ली कन्वेंशन में इन्होंने मुकेश भाई से यही प्रॉमिस किया था कि सर इस साल मैं COT करूंगा। और फ्रेंड्स, मैंने इनसे ये प्रॉमिस लिया था कि आप COT करेंगे तो आप मुझे डायमंड का नेकलेस गिफ्ट देंगे। लेकिन फ्रेंड्स, शायद मैं इतना बड़ा नहीं सोच पाई। अगर मैं डायमंड का नेकलेस पहनती हूँ ना तो मेरे गले की शोभा पड़ती है, लेकिन इंस्टीट्यूट ऑफ एक्सीलेंस ने, दीपक भाई ने, मुकेश भाई ने एक सिंपल LIC एजेंट को तराश तराश कर एक डायमंड एजेंट बना दिया। और फ्रेंड्स, मुझे एक ऐसा डायमंड हस्बैंड गिफ्ट किया जिसके साथ कदम से कदम मिलाकर चलने पर मुझे गर्व महसूस होता है।
थैंक यू दोस्त। ये तालियां असलियत में हम दोनों के साथ काम करने के कारण है। मैं हमेशा सोचता हूं यह इंस्टीट्यूट क्या कर रहा है, एक डायमंड क्या होता है। डायमंड एक खदान से निकला हुआ अनगढ़ पत्थर है, जिसको तराश दिया जाए तो डायमंड बन जाता है, दुनिया में कोहनूर की तरह फेमस हो जाता है। फ्रेंड्स, आज इंस्टीट्यूट भी यही कर रहा है, वो हमें तराश रहा है। मुकेश भाई, दीपक भाई हमें तराश रहे हैं, डायमंड बना रहे हैं। और मैं सोचता हूं हम सब लोग जितने हैं उपस्थित, हम सभी डायमंड हैं।
फ्रेंड्स, हमारा आज का टॉपिक है multiply your business with the help of your spouse.
Friends, हम दोनों मिलकर के काम करते हैं। किसी टाइम में अकेले काम करता था, सुबह साढ़े आठ नौ बजे निकल जाना, रात को ग्यारह, साढ़े ग्यारह, बारह बजे तक आना। अक्सर मेरे फ्रेंड्स मुझसे जिक्र करते थे, यार तुम किस तरह काम करते हो, हमारे साथ तो पहले तो काम का बोझ, ऊपर से घर की चिक चिक, घर में थकियारे घुसो, घर में घुसते सुनने को मिलता है,
ये कोई टाइम है घर आने का? सारा दिन बाहर घूमते रहते हो, ग्यारह बज रहे हैं, बीवी बच्चों की तो आपको कोई चिंता ही नहीं है।
अरे मैं कोई फालतू घूमता रहता हूँ क्या, सारे दिन धूप में घूमते हैं, तुम्हें निकलना पड़े तो पता चले। फ्रेंड्स, ये चिक चिक हमेशा होती रहती थी। हेलो, हाँ बोलिए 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 मैडम बोलिए।
लो आ गया मैडम का फोन। घर से निकलो तो मैडम का फोन, घर में घुसो तो मैडम का फोन।
हाँ जी जी जी,
घर में आने की क्या जरूरत थी, खाना भी मैडम के साथ खा लिया होता।
हाँ मैडम चिंता मत कीजिए, मैं सुबह आठ बजे आ रहा हूँ, नाश्ता आपके साथ ही करूंगा। फ्रेंड्स, मेरे अक्सर फ्रेंड्स ये शिकायत करते थे कि हम टाइम, टाइम मैनेज नहीं कर पा रहे। हो सकता है आप लोगों की भी ये समस्या रही हो, परंतु मैं बहुत लकी था। मेरी वाइफ ने मेरा हमेशा हर टाइम साथ दिया, हर समय साथ दिया। ये मेरी सबसे बड़ी मोटिवेटर हैं। इन्होंने हमेशा कहा तुम कर सकते हो, तुम कर सकते हो, तुम कर सकते हो।
फ्रेंड्स, हमारे डीओ ने हमें गाइड किया और हमें इंस्टीट्यूट का रास्ता दिखाया। इन्होंने इंस्टीट्यूट से बेसिक कोर्स किया। बेसिक कोर्स करने के बाद ये हर वक्त काम में ही लगे रहते थे। और फ्रेंड्स, मैं इनको हर वक्त काम में लगा देख के मैंने इनसे यही पूछती थी कि ऐसा आपने तीन दिन के बेसिक कोर्स में क्या सीखा कि आप हर वक्त एलआईसी का बिजनेस, एलआईसी का बिजनेस यही सोचते रहते हो। फ्रेंड्स, हर वक्त काम में लगा देख के, फ़ोन, टेंशन, परेशानी, हर वक्त ये देख के मेरे मन में तो एक ही विचार आता था, ये बेचारा काम के बोझ का मारा।
फ्रेंड्स, सच्चाई यही थी, अकेला वर्कलोड उठा रहा था, काम बहुत था। बेसिक कोर्स में जब समय एंट्री ली, मेरे आदरणीय डीओ साहब ने मुझसे कहा था, जाओ अगर तुम्हें शार्प शूटर बनना है, अगर इंश्योरेंस सेक्टर में नाम कमाना है, अगर इंश्योरेंस सेक्टर में पैसा कमाना है तो जाओ बेसिक कोर्स करो, तुम्हारे रास्ते खुल जाएंगे। मैंने अपने डीओ साहब का कहना माना, मुकेश भाई का बेसिक कोर्स किया और मेरा काम बढ़ने लगा।
फ्रेंड्स, मैंने इनको कहा कि मैं भी आपकी काम में हेल्प करना चाहती हूँ, मैं आपका वर्कलोड करना चाहती हूँ। और इन्होंने मुझसे कहा अगर आप रियल में मेरी हेल्प करना चाहती हैं तो आप भी इंस्टीट्यूट का बेसिक कोर्स करो। फ्रेंड्स, हम रियल में स्ट्रगल की हालत में थे और पैसा ही हमारी ज़रूरत थी। मैंने तीन दिन बेसिक कोर्स ज्वाइन किया और वहाँ मैंने यही सीखा कि हम यहाँ क्यों आए हैं, पैसा कमाने। और फ्रेंड्स, मुझे लगने लगा कि जिस चीज़ की हमें तलाश थी, जिस मंजिल को हम तलाश रहे थे, वो हमें मिल गई है। फ्रेंड्स, तीन दिन के बेसिक कोर्स करने का हमारा ये फ़ायदा हुआ, हम दोनों रेगुलर सिस्टम से जुड़े रहे, हम लोग इंस्टीट्यूट से जुड़े रहे, हमने बेसिक कोर्स किया, एडवांस कोर्स किया, आज हम कमिटमेंट कोर्स के पार्टिसिपेंट हैं। और फ्रेंड्स, सिस्टम से रेगुलर जुड़े रहने के कारण, जो हमें वहाँ सिखाया गया है उसको इम्प्लीमेंट करने के कारण फ्रेंड्स रिजल्ट ये रहा कि सन 2008 में हमारी पहली MDRT हुई, 2009 में हमने डबल MDRT किया और फ्रेंड्स करंट ईयर की डबल MDRT हमारी मई में हो गई।
फ्रेंड्स, ये MDRT सही कहूँ तो मेरी नहीं थी। मेरे को इंस्टीट्यूट ने जो सिखाया, मुझे दीपक भाई ने जो कहा, जो मुकेश भाई ने कहा, बस हमने करना शुरू कर दिया। हमारे पास कोई मंत्र नहीं था, हमारे पास कोई रास्ता भी नहीं था, हमें सक्सेस चाहिए थी और सबसे बड़ी चीज़ जो चाहिए थी वो चाहिए थी पैसा। हमारे पास कुछ नहीं था, पैसा था ही नहीं। और यहाँ मूल मंत्र दे दिया गया, हम यहाँ क्यों आए हैं? पैसा कमाने के लिए। मुझे पैसा सपने में नजर आने लगा, मुझे लगने लगा कि मैं काम करूंगा तो पैसा ही पैसा होगा। फ्रेंड्स, हमारे को बेसिक कोर्स में सिखाया जाता है, एक अंधा यदि आंख वाले के ऊपर हाथ रख करके रख दे तो आंख वाले की ड्यूटी होती है कि उसको आराम से सुरक्षा से सड़क पार करा दे। जिस दिन मुझे उदाहरण मिला ये, मैंने उसी दिन आंख बंद कर ली और मुकेश भाई दीपक भाई के कंधे पर हाथ रख दिया। अब जिम्मेदारी इनकी थी और मैंने देखा इन्होंने जिम्मेदारी निभाई। मेरी MDRT, डबल MDRT सब हो रही है। और मैंने अभी मुकेश भाई से कन्वेंशन में प्रॉमिस किया था कि मैं COT करूंगा, लेकिन अब मुझे लग रहा है मेरी TOT कंफर्म है।
फ्रेंड्स, सेल्स बढ़ाने के लिए इनको ऑफिस से फ्री करना बहुत ज़रूरी था, इसलिए टोटल सर्विसिंग की रिस्पॉन्सिबिलिटी मैंने अपने ऊपर ले ली और इनको सेल्स सर्विसिंग से बिल्कुल फ्री कर दिया।
फ्रेंड्स, सर्विसिंग से फ्री होने से फ़ायदा यह हुआ कि मेरे पास टाइम बढ़ा, मेरी MDRT के सपने पूरे होने लगे। लेकिन इससे मुझे अपनी पहली MDRT याद आ रही है। मैं इंस्टीट्यूट से जुड़ चुका था, बेसिक कोर्स कर चुका था, एडवांस में था। 2000 स्टार्टिंग की बात है, इनकी किसी फ्रेंड ने कड़े बनवाए, ये मुझसे कहने लगी मुझे भी ऐसे कड़े चाहिए। मैंने सोचा इनको मना क्या करना, कम से कम हाँ तो कर दो, शाम को खाना तो अच्छा मिल जाएगा।
मैंने इनसे कहा हाँ ठीक है, मेरी MDRT हो जाएगी, बनवा दूंगा। पर फ्रेंड्स उसका नतीजा ये निकला, मैं अक्सर अपना लंच लेकर के घर से निकलता हूँ और जब भी लंच करता हूँ इनको फ़ोन करता हूँ। पहले फ़ोन किया करता था तो सुनाई पड़ता था खाना खा ला क्या, अच्छा लगा, मसाले ठीक थे। लेकिन अब एक नया चेंज आया। एक तो बेसिक कोर्स कर चुकी थी, ऊपर से मेरा प्रॉमिस, मुझे सुनाई पड़ने लगा। मैं फ़ोन करता, सुनाई पड़ता, कोई सेल हुई क्या? पहले तो मैं समझ नहीं पाया ये अचानक खाने की जगह सेल हुई क्या, पर फिर मुझे याद आया मैंने तो पंगा अपने आप ले लिया है। मैंने इनको प्रॉमिस कर दिया कि कड़े बनेंगे तो ओ, सॉरी सेल होगी तो मैं आपको MDRT के बाद कड़े बनवाऊंगा। और धीरे धीरे ये कहती सेल हुई क्या, मुझे सुनाई पड़ने लगा कड़े बने क्या, ये सेल हुई क्या, ये कड़े बने क्या। इस प्रेशर ने मेरी पहली MDRT करवा दी।
फ्रेंड्स, सर्विसिंग का काम अच्छे से ठीक से होने लगा। हमें सेल्स बढ़ानी थी। सेल्स बढ़ाने के लिए हमें अपॉइंटमेंट, अपॉइंटमेंट की बहुत ज़्यादा ज़रूरत थी। और अपॉइंटमेंट बढ़ाने के लिए फ्रेंड्स हमने दोनों ने सोचा कि स्टाफ बढ़ाना चाहिए। आज हमारे पास सात स्टाफ है, जिसमें चार सुंदर सुंदर टेलीकॉलर्स हैं।
फ्रेंड्स, सुंदर टेलीकॉलर ये मुझे अक्सर बताती हैं, पर मैंने को देखने का मौका नहीं मिलता क्योंकि मेरे को तो शाम को मेरे अपॉइंटमेंट फिक्स होते हैं, मुझे स्लिप पकड़ाई जाती है, मैं तो मात्र इनका सेल्स एग्जीक्यूटिव बनकर रह गया हूँ।
फ्रेंड्स, सेल्स, सेल्स की अपॉइंटमेंट, हमें अपॉइंटमेंट मिलने लगे तो मैंने सोचा सेल मुझे भी बढ़ानी चाहिए, मुझे भी फील्ड में जाना चाहिए और सेल्स के पर्पज़ से भी इनको सपोर्ट करना चाहिए। तो फ्रेंड मैंने भी सेल करना शुरू किया, लेकिन दूर दूर के अपॉइंटमेंट होते थे। घर में एक गाड़ी और ड्राइवर के साथ K M Sharma ji सुबह निकल जाएं। तो मेरे मेरे दिमाग में एक विचार आया कि घर में बाइक फ्री खड़ी रहती है। फ्रेंड्स, मैंने बाइक पर ही एक ड्राइवर रख लिया।
फ्रेंड्स, ये इनका आइडिया बड़ा अजूबा सा था, मुझे भी बहुत दिन बाद पता लगा। एक बार ये कहीं दूर थी तो मैंने पूछा आप आई कैसे हो, कि मैं तो गाड़ी से आई हूँ। मैंने कहा गाड़ी तो मेरे पास है। कहने लगे मैं आपकी बाइक पर ही ड्राइवर लेके चल रही हूँ। मैंने सेम डे फिर इनको स्कूटी गिफ्ट की, कम से कम ड्राइवर का खर्चा बचा और रिस्क भी बचा।
सेल की टिप्स सेल।
फ्रेंड्स, काम करते चले गए, क्लोजिंग होने लगी, मज़ा आने लगा और हम सेल को एंजॉय करने लगे। मैं अपने कुछ सेल्स आपके साथ शेयरिंग करना चाहता हूं, क्योंकि यहाँ पर मेन मुद्दा यही है कि हमने क्या कमाया, उससे ज़्यादा यह है कि हमने कैसे किया। हम सब लोग यहाँ जब भी हम लोग आते हैं, चाहे मैं आऊँ चाहे आप आएँ, हम लोग इसीलिए आते हैं कि कुछ हमें शेयरिंग का मिले। फ्रेंड्स, मैं आपके साथ सबसे पहले शेयरिंग करना चाहता हूँ टाइम की इंपॉर्टेंस की। टाइम की पंक्चुअलिटी आपको कहाँ से कहाँ ले जा सकती है, मैं इसका एक छोटा सा उदाहरण देना चाहता हूँ। मैं इससे पहले टैक्सेशन का काम भी किया करता था। मैं अपने क्लाइंट के पास गया, उनसे कुछ टैक्सेशन के लिए पेपर फोटोकॉपी हो रहे थे। बिल्कुल नया क्लाइंट था जो कोल्ड कन्वेंसिंग से मिला था।
वहाँ पेपर फोटोकॉपी होते हैं। मैंने उनसे कहा सर मैं इंश्योरेंस का काम भी करता हूँ, आपका क्या इंश्योरेंस है सर, बात करना पसंद करेंगे? उसने कहा नहीं नहीं मेरे पास इंश्योरेंस सफिशिएंट है। वो एक एच एन आई क्लाइंट है। मैंने कहा सर कोई बात नहीं, बट जब तक फोटोकॉपी होती है एक बार देख तो लें कि आपका इंश्योरेंस कितना है। उन्होंने कहा हाँ ये ठीक है। चार्ट देखा, देखने के बाद उन्होंने एक ही बात कही, मिस्टर शर्मा क्या आप आज शाम को मेरे घर आ सकते हैं? मुझे लगा शायद कोई इंपॉर्टेंस है। मैंने कहा सर ठीक है, मेरी एक शाम को आपके घर के पास मीटिंग है, मैं आ जाता हूँ। मैंने कहा सर मैंने एक ही कंसेप्ट पे बात की, आपके स्टेटस आपके स्टैंडर्ड से बात की है, आपको ले लेनी चाहिए। उनका ठीक है okay, and I got two lakh forty two thousand cheque. Friends ये वो पाँच मिनट का चमत्कार था। अगर मैं और पाँच मिनट बाद आता, अगर मैं इंस्टीट्यूट की बात को ध्यान ना रखता, घूमता फिरता पहुंचता, तो दो लाख बयालीस हजार का चेक ही नहीं। मेरे को उसके बाद उनके पूरे ऑफिस का ग्रुप ग्रेजुएटी का काम आज मेरे पास है। उनका मेरे पास करीब सोलह या सत्रह लाख रुपए का Premium आता है। उनके बेटे का एक करोड़ रुपए का इंश्योरेंस है, उनकी टोटल गाड़ियों का इंश्योरेंस मेरे पास है, और उनके ऑल ओवर इंडिया सात या आठ ऑफिस हैं, जिनके ऑफिसेस का इंश्योरेंस मेरे पास है। फ्रेंड्स ये केवल टाइम की पंक्चुअलिटी है।
फ्रेंड्स, हम जब भी किसी क्लाइंट के ऑफिस में, घर पर कहीं भी जाते हैं ना, तो एक जासूस की तरह एंट्री करते हैं और ये देखते रहते हैं कि ऐसा तो क्या है जो हम इस, उसको अप्रिशिएट करें। तो एप्रिसिएशन पर मेरी एक सेल है, उसी को मैं आपसे शेयर करती हूँ। फ्रेंड्स, हम एक क्लाइंट के घर गए, उनका घर बहुत सुंदर था। जाके हमने कहा सर आपका घर रियली बहुत सुंदर है। दो मिनट बात की, फिर उनको पाँच मिनट प्लान के बारे में बात की और फिर से एप्रिसिएशन, सर रियली आपका घर बहुत सुंदर है, आपने बहुत अच्छा किस आर्किटेक्ट से बनवाया, मतलब उनको, उनको हमने और उन, हमने उनसे ऐसे क्वेश्चन किए और वो अपने बारे में बताने लगे, अपने घर के बारे में बताने लगे। हमने सिर्फ पाँच मिनट उनसे एल आई सी की बात की और एप्रिसिएशन किया और पंद्रह मिनट तक वो अपने बारे में हमें बताते रहे। और फ्रेंड्स, इस पंद्रह मिनट में वो अपने बारे में इतना खो गए कि उन्होंने वाइफ को आवाज़ दी और हमें दो लाख का चेक कब दिया शायद उन्हें भी नहीं पता चला।
फ्रेंड्स हम लोगों की जनरली सेल लॉजिक पे होती है। मैं इंस्टीट्यूट में आकर के दो चीज़ बड़ी नई समझा, कंसेप्ट और लॉजिक। किसी को ज़्यादा बताने की जरूरत नहीं है, कुछ लॉजिक बताओ, वो रेडी होता है, चेक लेकर आओ और एंजॉय करो। मैं आपके साथ एक रिबेट की प्रॉब्लम सॉल्व करता हूं। मेरे, मैंने एक ऑफिस से, एक मल्टीनेशनल कंपनी से एक साथ एक मीटिंग में सात या आठ चेक उठाए। उसमें से एक केस टीपीए का था, बाकी ब्रांच लेवल के थे। टीपीए वाला केस वास्तव में टीपीए वाला ही निकला। उसने अगले दिन मेरे को एक एसएमएस कर दिया कि मैंने आप अपना चेक डिस्काउंट स्टॉप करा दिया है, मेरे को दूसरा एजेंट थर्टी फाइव परसेंट का डिस्काउंट दे रहा है।
मैंने कहा ठीक है सर, आपने जो कर लिया ठीक है। मैंने बाकी केसेस पास कराए, रिसिप्ट पहुंचाई, उनके पॉलिसी बॉन्ड पहुंचाए। पहले वाले आदमी ने उन सबको बता दिया कि ऐसे ऐसे इसमें रिबेट होती है। मेरे पास एक लेडी का फोन आया, मिस्टर शर्मा थैंक यू, आपने मुझे रिसिप्ट दे दी, पॉलिसी बॉन्ड दे दिए, बट वो कैश नहीं आया। मैंने कहा मैडम कैश कौन सा, आपने चेक दिया था, मैंने प्रॉपर अमाउंट की रिसिप्ट भेज दी, चेक कौन सा आना है? कि नहीं, वो उन्होंने उस उनका नाम लिया कि वो वो बता रहे थे कि कुछ चेक भी आता है। मैंने कहा मैम हो सकता है उन्होंने किसी और से कंसल्ट किया हो, बिकॉज हमारे यहाँ दो ही पॉलिसी होती हैं, इंडोमेंट पॉलिसी और मनी बैक पॉलिसी। आप अपना पॉलिसी बॉन्ड पढ़कर देखिए, मैंने आपसे इंडोमेंट पॉलिसी की बात की थी, मैंने आपको कहा था कि मनी बैक आएगा। उन्होंने कहा नहीं ऐसा तो नहीं कहा था, बट मिस्टर रॉबिन ने कहा है कि कुछ पैसा आना चाहिए। मैंने कहा हो सकता है मैम वो कोई मनी बैक पॉलिसी ले रहे हो, बट आप बिल्कुल रहिए, बिल्कुल पढ़ लीजिए अपने पेपर। मैंने आपको भी याद है ना कि मैंने कोई मनी बैक की बात नहीं की। उन्होंने कहा यस। तीन चार बार हमारी बात हुई और उसके बाद वो कन्वे हो गई कि हाँ शायद मुझे कुछ कंफ्यूजन है, वो कुछ गलत समझ रही हैं, कोई रिबेट वाला मामला उसके बाद अपने आप सॉल्व हो गया।
फ्रेंड्स, ऑफिस में बिजनेस बढ़ाने के लिए हम लोग रेफरेंस का, टेलीकॉलिंग का और एसएमएस का सहारा लेते हैं। फ्रेंड्स, हमारे ऑफिस से हर रोज़ थाउजेंड फाइव हंड्रेड एसएमएस जाते हैं, पर मैं अपने ट्वेंटी एसएमएस डेली करती हूँ और वो भी सिलेक्टेड बंदों को। मेरे पास हर प्रोफेशन की डायरेक्टरी है, उसमें से ट्वेंटी नंबर सेलेक्ट करके उन पे एसएमएस करती हूँ। फ्रेंड्स, हम कितने भी एसएमएस भेजें, लेकिन अगर हम सेम डे में उन एसएमएस पर उनको कॉलिंग नहीं करेंगे तो रिजल्ट अच्छा नहीं आता। मैं ट्वेंटी एसएमएस मॉर्निंग में भेजती हूँ और इवनिंग तक उन एसएमएस पर कॉलिंग ज़रूर करती हूँ। और इसी पर मेरी एक सेल हुई, मैंने एसएमएस भेजा और उनको मैंने कॉल किया और उन्होंने हमें मीटिंग पर बुला लिया। फ्रेंड्स, वो उनकी दिल्ली में जनपद पर एक रेडीमेड गारमेंट्स की शॉप थी, हम वहाँ गए और उनसे हमने बात की, दस पंद्रह मिनट बात की। उसके बाद वो बड़ी एज के थे, उन्होंने कहा मैडम मैं तो नहीं, अब मैं कुछ नहीं ले सकता क्योंकि मेरी एज काफ़ी है। मैंने उनको कहा सर आपके छोटे-छोटे दो पोते हैं, आप इनके लिए कुछ ऐसा प्लानिंग करें ना कि जब ये अपना बिजनेस शुरू करेंगे, अपने पैरों पे खड़े होंगे, तो इनको हर महीने एक मोटा अमाउंट मिलता रहे या एक एफडी के तौर पर इनको बिजनेस बड़ा करने के लिए एक मोटा अमाउंट मिले। तो उन्होंने कहा हाँ ये तो ठीक है मैम, मुझे क्या करना होगा? मैंने कहा कुछ नहीं, आपको सिर्फ आपकी रेडीमेड शर्ट की शॉप है, आप सिर्फ दो शर्ट के पैसे डेली जमा कीजिए और वो एल I C of India के नाम से दे दीजिए। फ्रेंड्स, ये कंसेप्ट उनको समझ आ गया और उन्होंने अपने दो, दोनों पोतों के नाम से मुझे चेक दे दिया।
फ्रेंड्स, मैं वो लोहार हूँ जो अपनी कुल्हाड़ी पर हमेशा धार लगाने के लिए तैयार रहता है। धार लगाने का फायदा ये होता है कि उसके पेड़ों की कटिंग ज़रूर होती है। मैं दिल्ली के अंदर कॉम्बो प्लान से जुड़ा हुआ हूँ एज अप्रेंटिस लीडर। उसका फायदा होता है कि मैं बार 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 कॉम्बो प्लान रिपीट कर रहा हूँ। अपने जो हमारी सीसी की मीटिंग होती है वीकली, मैं उसमें भी एक प्लान जरूर डिस्कस करता हूँ और उसका बेनिफिट जो हम लोग कोर्सेज रिपीट करते हैं, कोर्सेज करते हैं, उसका बेनिफिट मैं आपको बताना चाहूँगा। मेरे क्लाइंट ने मुझको बुलाया कि मैं 50 लाख रुपया शेयर में लगाना चाहता हूँ। उनका अपने स्कूल हैं पूरे और 2 पब्लिक स्कूल की चेन है, बहुत बड़े-बड़े स्कूल हैं। 50 लाख सुनकर के वही शेयर में, मुंह, कहते हैं ना बिल्ली को अगर दूध दिखाओगे तो मुंह में पानी आएगा ही आएगा। सेम पोजीशन मेरी थी। मैं भागता हुआ उनके पास पहुंचा, उनसे बातचीत शुरू हुई। उन्होंने कहा 50 लगाना लगाना ये करना। मैंने उनकी बात को धीरे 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 चेंज किया। मैंने उसके बाद एक ही बात पूछी, सर आज आपका दिल्ली में नाम है, आपके इतने बड़े बड़े पब्लिक स्कूल हैं, एक एक स्कूल में चार चार पाँच पाँच हज़ार बच्चे पढ़ते हैं, आप इन सब के लिए क्या करते हैं, कुछ मेहनत करते हैं, अपने आप चल रहा है? उन्होंने कहा मैंने कई डिग्रियां ली हैं, उसके अलावा मैं सुबह 7 बजे अपने स्कूल में आ जाता हूं और शाम तक रहता हूं। शर्मा जी ऐसे ही पैसे नहीं कमाए जाते। मैंने कहा सर और ये जो 50 लाख रुपए लगा रहे हो, इसके लिए आपने कौन से शेयर की ट्रेनिंग ली है? आपको मालूम है सर रिलायंस का शेयर क्यों बढ़ता है, मुकेश अंबानी क्या सोच रहा है, अनिल अंबानी क्या सोच रहा है, एल एन टी वालों की क्या प्लानिंग है, आपको मालूम है क्या? आप सुबह से निकलते हो तब ये करोड़ों रुपए कमाए। वो सोच में पड़ गए। उनकी मदर साथ थी, अथॉरिटी मदर है, उनकी उम्र 40 साल है। मदर कहने लगी बेटा आप बिल्कुल ठीक कह रहे हैं, मैं यही इसको समझाना चाहती थी। मैंने कहा सर आप इससे अच्छा है ऐसी चीज में जाइए जहां गवर्नमेंट गारंटी हो। सबसे बड़ी बात है जो आप पैसा लगा रहे हो उस पैसे की सेफ्टी हो, उसके ऊपर उस गारंटेड प्रॉफिट आए। और मैंने अपने कॉम्बो प्लान का फायदा उठाया। हमारे को एक कल्प वृक्ष सिखाया जाता है, उसके अंदर हमारा फाइनल हुआ वो 25 लाख रुपए सा-, हर साल दें ट्रेडिशनल बिजनेस में। ये मेरा जिंदगी का सबसे बड़ा चेक है।
फ्रेंड्स, अभी मार्केट प्लस आया, आप सबने बेचा होगा, और जब क्लाइंट का फ़ोन आता है तो हम सबकी हालत ख़राब, आप सबकी भी होती है। फ्रेंड्स, आप प्लीज़, आप मार्केट प्लस के लिए जब क्लाइंट एनएवी पूछता है तो हमारी तो हालत बहुत ख़राब होती थी। मार्केट प्लस पर एक शेयरिंग है, लेकिन उससे पहले एक बार ज़ोरदार तालियां बजाइए आप सब।
फ्रेंड्स, हम दोनों मिलकर के काम करते हैं। हमारा साथ साथ जाना बहुत फायदेमंद हो रहा है। कई बार मैं सोचता हूँ, ये कहती है मैं आपके साथ चलती हूँ, मैं देखती हूँ आप कैसे बातें करते हो, लेकिन कभी-कभी मुझे सीखने को मिल जाता है। मनी प्लस आज लगभग तीन साल सबके कंप्लीट हो रहे हैं। मनी प्लस के लिए फोन आए तो हर कोई छिपता रहता है, गोलमोल जवाब देता है। ऐसा होता है क्या? मेरे साथ अक्सर ऐसा होता है।
फ्रेंड्स, लगता है आप लोग हिंदी नहीं समझ रहे क्योंकि तालियों की आवाज़ ही नहीं आ रही। अगर कोई पॉइंट आपको अच्छा लगता है तो हमें कैसे पता चले कि आपको पॉइंट अच्छा लग रहा है? हम अपना सब कुछ आपको देना चाहते हैं, जैसे हम सेल करते हैं वो सब हम आपको देना चाहते हैं।
ऐसी कह कह कर ये मेरे को नचाती रहती हैं। फ्रेंड्स, मनी प्लस की बात शुरू हुई, मनी प्लस को टैकल करना था, ये मेरे साथ थी। ये देख रही थी कि मैं कुछ हिचकिचाहट से बात कर रहा हूँ। इन्होंने एक बार दो बार मुझसे इशारे से पूछा क्या बात है। मैंने कहा कुछ नहीं, बात करते हैं। हम क्लाइंट से बात कर रहे थे, सर देखिए आपको मालूम है ये यूलिप प्लान है, इसके अंदर स्विचिंग करनी पड़ती है, हम इसको स्विच करेंगे जिससे आपका प्रॉफिट आए। वो पूछ रहा था आज क्या प्रॉफिट है, मैं उसको भविष्य के सपने दिखाना चाह रहा था। तभी इन्होंने अचानक एक बात कही जो मेरे लिए सेल का कारण बनी। इन्होंने कहा सर हम लोग आपके पास इसीलिए आए हैं कि इसके अंदर प्रॉफिट बहुत अच्छा नहीं आ रहा, ये सच्चाई है, लेकिन आपको मालूम है कि इस प्लान के अंदर स्विच करना पड़ता है और हम ये प्लान कर रहे हैं कि हम आपका प्लान यूलिप प्लान से सिक्योर प्लान में ट्रांसफर करते हैं, नो मार्केट रिस्क में ट्रांसफर करते हैं, ऐसे प्लान में ट्रांसफर कर दें जिसके अंदर आपको कोई मार्केट का रिस्क ना हो और आपका पैसा बढ़ता रहे। आप ऐसा पसंद करेंगे? उसने कहा हाँ। तो इन्होंने कहा सर फिर कुछ भी नहीं करना, आप एक एप्लीकेशन फॉर्म साइन कीजिए, आपसे कुछ पेपर चाहिए स्विचिंग के लिए, और आपको करना क्या है, केवल उन्नीस बार पैसे देने हैं और उसके बाद आपके घर पैसा आता रहेगा, आता रहेगा, आता रहेगा, या आता रहेगा, आता रहेगा में वो क्लाइंट घूम गया और उसने हमारे को अपनी स्विचिंग ट्रेडिशनल बिजनेस में करवा दी। उसके बाद हमने उसको सरल ही दिया है, लेकिन हमने उसको एक कंसेप्ट दिया कि जो आज आपने मनी प्लस में पैसा लगाया है, ये पैसा बीस साल के बाद आप पूरी जिंदगी ले सकते हैं। इसके अलावा आपके पास एक फंड भी होगा। ये कंसेप्ट मेरे को बहुत पसंद आया और मेरी मनी प्लस की चार क्लोजिंग इस तरह से हो चुकी है अब तक।
फ्रेंड्स, हमारे इंस्टीट्यूट में है पारस भाई, हम उन्हें सुन रहे थे, उनकी सीडी सुन रहे थे, तो पारस भाई यही कहते हैं, ड्रीम्स कम्स ट्रू, सपने सच होते हैं। ये सच्चाई है फ्रेंड्स, सपने सच होते हैं। लेकिन सपने तो सच जब होंगे ना जब हम देखेंगे या क्लाइंट को जाके दिखाएंगे। हम किसी क्लाइंट के पास जाके बोलते ही नहीं भैया पचास लाख चाहिए, करोड़ चाहिए, दो करोड़ चाहिए। जब हम सपने सच उनको जाके बताते ही नहीं तो वो हमें सपने पूरे करने के, प्लानिंग करने के लिए हमें क्यों बुलाएंगे। फ्रेंड्स, सपने सच होते हैं, इस पर मेरी एक शेयरिंग है।
मेरे दांत में कोई प्रॉब्लम थी और मैं डेंटिस्ट के पास गई। दो बार की मीटिंग के बाद वो मेरे थोड़े क्लोज आ गई। तीसरी मीटिंग में जाकर मैंने उनको अप्रिशिएट किया। मैंने कहा डॉक्टर साहब आपका क्लिनिक ऑलरेडी बहुत अच्छा है, लेकिन क्या आप नहीं चाहेंगे कि इससे बहुत बड़ा क्लिनिक आपका हो और इससे बहुत अच्छी लोकेशन में हो? तो डॉक्टर कहने लगी कि हाँ, मेरा यही सपना है कि एक बहुत बढ़िया लोकेशन में और एक बहुत बड़ा सा मेरा नर्सिंग हो। तो मैंने कहा डॉक्टर साहब हो सकता है। वो कहने लगी हो सकता है। मैंने कहा हाँ, आप मुझे क्या करना पड़ेगा? मैंने कहा आपको अपने दो पेशेंट की फीस इधर एल I C of India के नाम देनी है। उसने कैलकुलेशन किया, वो अच्छी डॉक्टर, अच्छे लेवल पे डॉक्टर थी, तो उसने दो पेशेंट की फीस कैलकुलेशन किया, नहीं ये तो मैम बहुत ज़्यादा है, इतना नहीं हो पाएगा। मैंने कहा मैडम फिर एक पेशेंट की फीस? उसने कहा हाँ एक पेशेंट की फीस चलेगी। तो मैंने कहा ठीक है डॉक्टर, आज आपका ये क्लिनिक इतना बड़ा है, कल थोड़ा सा और बड़ा हो जाएगा, चलेगा? तो एकदम डॉक्टर नहीं नहीं नहीं, मेरा सपना तो बहुत बड़े क्लिनिक का है, मुझे बड़ा क्लिनिक चाहिए। तो मैंने उनको बोला फिर तो आपको दो पेशेंट की फीस देनी ही पड़ेगी डॉक्टर। तो वो और फिर ये कह के मैं उनको बिल्कुल लाइट मोमेंट में ले आई, हंसी मजाक चलने लगा। और मैंने कहा डॉक्टर आपको प्रॉब्लम ही क्या है? मैंने उनसे क्वेश्चन किया डॉक्टर साहब एक महीने में कितने दिन होते हैं? तो उन्होंने बोला तीस इकतीस दिन। और मैंने कहा डॉक्टर एक पेशेंट के दांत कितने होते हैं? तीस इकतीस। तो आपको प्रॉब्लम कहाँ है? आपके पास तो इतने लम, इतनी पेशेंट की लिस्ट खड़ी है। और फ्रेंड्स इस कंसेप्ट पर मेरी क्लोजिंग हो गई और डॉक्टर ने मुझे तुरंत चेक दे दिया।
फ्रेंड्स, जैसे मैंने कहा, हम लोगों की सेल लॉजिक क्या होती है। मैं जनरली कभी रिटर्न आईआरआर तो मैं आज तक नहीं सीख पाया क्या होती है, कभी रिटर्न की बात नहीं करते और जनरली हमारी इंश्योरेंस की बात भी नहीं होती है। हम प्योर रिट, आपका इन्वेस्टमेंट क्या होगा, सेफ रहेगा और मेन लॉजिक। अभी कुछ दिनों पहले मेरे को अपने फ्रेंड के रेफरेंस से मैं कहीं मिलने गया, मुझको वहां से छह लाख रुपए का रेगुलर Premium मिला मार्केट प्लस के अंदर। फ्रेंड्स, जिससे मैं वो मेरे को छह लाख रुपए का रेगुलर Premium दे रहे थे, उस क्लाइंट ने अचानक मेरी फेवरेबल बात कह दी। उन्होंने कहा मिस्टर शर्मा, मैं आपको चेक तो दे रहा हूं, लेकिन मन में डर लग रहा है कि कहीं ऐसा ना हो आज मेरा बिजनेस ऐसे चल रहा है, कल को ऐसे ना आ जाए। उनका जो नीचे का इशारा था, बस मुझे लॉजिक समझ में आ गया। मैंने उनसे छह लाख रुपए का चेक लिया, मार्केट प्लस था, विदाउट इंश्योरेंस था, शाम तक रसीद बनी। मैं अगले दिन उनके घर गया। रिसिप्ट देने से पहले मैं, मैंने उनसे बातचीत शुरू की।
मैंने कहा सर कल आपने जब मुझे कहा कि मेरा बिजनेस आज ऊपर चढ़ रहा है, कल को नीचे आ गया तो क्या हो गया? सर मुझे तो सारी रात नींद नहीं आई। मैं कल आपसे चेक लेके गया हूं, मेरे घर में पैसे आएंगे, मेरे बच्चे, मेरी फैमिली का काम इसी ब्रोकरेज से चलता है, और मेरे क्लाइंट के साथ ऐसा हो, सर मैं तो बहुत टेंशन में हूं। वो कहने लगे शर्मा जी मैंने भी 96-97 में शुरू किया था। उन्होंने अपनी सारी हिस्ट्री बताई, कभी वो जीरो थे, डुप्लीकेट सीडी बनाकर बेचते थे, और आज उन्होंने अपने नाम से अपनी एक mobile phone all over India में लॉन्च किया है। आज वो इसी इस स्तर पर पहुंच चुके हैं। कहने लगे हम लोग बहुत डरते हैं, पता नहीं ईश्वर ने कैसे छप्पड़ फाड़ दिया है, अचानक इतने पैसे आए, हम सबके दिमाग में भी बात रहती है कल को हमारा बिजनेस कहीं डाउन ना हो जाए। मैंने कहा सर आप गाड़ी चलाते हो, गाड़ी पंचर हो जाती है तो आप जैक लगाते हो ना, आपका ड्राइवर जैक लगाता है, गाड़ी फिर उठ जाती है। कहते हैं हाँ। मैंने कहा तो सर एक काम कीजिए ना, आपको डर लग रहा है कि मेरा बिजनेस नीचे ना जाए, हम नीचे ना जाएं, आप एलआईसी का जैक लगाइए ना, आप, आप एलआईसी का जैक लगाइए, हर साल एक जैक लगाते रहिए, हर साल एक जैक लगाते रहिए। आपके पास जब इतने सारे जैक होंगे तो नीचे आने का तो सवाल ही नहीं उठता है। फ्रेंड्स उन्होंने वो लॉजिक सुना, समझा और पूछा क्या करना पड़ेगा। मैंने कहा सर कुछ नहीं करना पड़ेगा, आप हाई स्टेटस के आदमी हैं, आपको थोड़ा अच्छे वाला जैक लगाना पड़ेगा। उनको समझाया एंड उन्होंने अपनी, उनकी एज 38 है, उनके छोटे ब्रदर की 37 है, दोनों के लिए चेक मिले हैं और वो चेक रेगुलर Premium के हैं एंड एक एक चेक पांच पांच लाख रुपए का है।
फ्रेंड्स, हम इंस्टीट्यूट से जुड़े हुए हैं, इप्पा से जुड़े हुए हैं। आप सबको भी मालूम होगा कि इप्पा की मैगजीन निकलती है और फ्रेंड्स अभी जो इस मंथ में मैगजीन निकली है उसी पर एक बहुत अच्छी हमारी सेल हुई है। आप उस सेल को शेयर कीजिए।
फ्रेंड्स हम लोग इफ्पा में आज आए हुए हैं। इफ्पा हमें क्या दे सकता है ये आप जानना चाहते हो, मैं आपको एक कंसेप्ट और देता हूं। अभी मई की मैगजीन आई है जिसमें बताया गया कि आप सालों को, ईयर्स को मंथ्स में बताइए बड़े हल्के लगते हैं। एक 20 साल बहुत हैवी शब्द लगता है और एक 240 महीने बड़े हल्के लगते हैं। मेरे को एक कंसेप्ट बड़ा अच्छा लगा। मैं अपने किसी क्लाइंट से मिलने गया, उनसे बातचीत शुरू हुई, बात वो 40 इयर्स के हैं, रिटायरमेंट पर शुरू हुई। उन्होंने कहा अरे यार अभी तो 60 साल, सब कुछ समझ लिया। उसके बाद कहते हैं शर्मा जी बहुत टाइम है अभी तो। अरे 60 साल की एज में रिटायरमेंट आएगा, आज थोड़ा आ रहा है, कर लेंगे किसी दिन, आओ बैठो, बैठ के प्लानिंग करते हैं। क्लियर पोस्टपोन चल रहा था। मुझे मई की बुक मैं पढ़ चुका था, मुझे एक आइडिया आया 240 महीने वाला। मैंने उस महीने को और भी नई जगह चेंज किया। हम लोग बैठे थे, मैंने कहा सर अचानक एक खेल मेरे दिमाग में आया है, आप 240 तक की गिनती एक सांस में गिन सकते हो?
वो कहने लगे मिस्टर शर्मा क्या बच्चों वाली बात कर रहे हो, मैं काम कर रहा हूँ, आप क्या बात कर रहे हो? मैंने कहा सर नहीं, आपको पता है मैं कभी मजाक नहीं करता, हमेशा सीरियस रहता हूँ। आप एक बार 240 की गिनती एक सांस में गिन के दिखाइए। उन्होंने कहा आर यू सीरियस? मैंने कहा यस सर, मैं चाहता हूं मेरे को आपकी हेल्थ देखनी है, बिकॉज हेल्थ के बेस पर ही Premium, अ, हमारे को एल आई सी की पॉलिसी मिलती है। मैं भले ही कितना डिस्कस कर लूं, अगर आपकी हेल्थ ठीक नहीं है तो वेल्थ सब बेकार है। उनको लगा मैं बहुत सीरियस हूं। उन्होंने गिनती गिननी शुरू करी, 1 2 3 4, एक सांस में नहीं गिन पाए, बीच में सांस ली, और जब वो 235 तक पहुंचे, 235 तक पहुंचे, तो उनकी हालत ऐसी थी, 235, 236, 237, 239, 240। उनको लगा मैंने किला जीत लिया। 240 कहते हैं, उनकी सांस उखड़ी हुई थी। मैंने कहा सर एक मिनट सांस और रोक लीजिए। उन्होंने मुझे हाथ से इशारा किया, नॉर्मल हुए, सांस ली, ठीक हुए। उनका अगला शब्द था, शर्मा जी क्या मजाक करते हो, पहले तो गिनती गिनवा दी, उसका सांस उखड़ रही थी तो कहते हो सांस रोक लो, ये बच्चों वाले खेल मत क्या करो। मैंने कहा सर मैं आपको केवल यही एहसास दिलाना चाहता था कि आपकी जिंदगी के 240 महीने यूं चुटकी बजाते हुए निकल जाएंगे, और उस दिन आप कहोगे शर्मा जी मुझे पेंशन चाहिए, और मैं कहूंगा सर रुक जाइए, अभी आपको रुकना पड़ेगा, आपको पेंशन मिलने के लिए टाइम लगेगा, पहले कुछ इन्वेस्ट कीजिए तो वो बढ़ेगा तब पेंशन मिलेगी। उन्होंने एक सेकंड सोचा और उसके बाद उन्होंने कहा सही कह रहे हो आप, 20 साल तो बहुत बड़े लगते हैं, पर 240 महीने तो चुटकी बजाते हुए आ जाएंगे, आप मेरी प्लानिंग कीजिए। थैंक यू दोस्तों। फ्रेंड्स, ये सारे कंसेप्ट, ये सारे लॉजिक हमें इफ्पा इंस्टीट्यूट से मिलते हैं। हम लोगों ने बिल्कुल ब्लाइंडली छोड़ा हुआ है, जो ये कहेंगे वो करेंगे, और जो ये कहेंगे वो करेंगे, उसने हमें आज वहां से यहां पहुंचा दिया है।
फ्रेंड्स, हम अक्सर ज्वाइंट मीटिंग पे जाते हैं और इंस्टीट्यूट ने, दीपक भाई ने, मुकेश भाई ने इतना हाई कंसेप्ट दे दिया, इतना हाई लेवल पे सोचने लगे कि सिंपल से क्लाइंट को भी बड़ी-बड़ी बातें कई बार करने लग जाते हैं। फ्रेंड्स, कई बार ऐसा होता है कि हम ज्वाइंट मीटिंग पर गए हैं और के एम शर्मा जी फेंकने लगते हैं, लंबी लंबी बातें करते हैं और मुझे लगता है कि नहीं ट्रैक से हट गए और फेंकने लगे। तो फ्रेंड्स, मैं इनको नीचे ट्रैक पर लाने के लिए मेज के नीचे से इनके पैर पे लात मार देती हूँ और ये नीचे आ जाते हैं।
फ्रेंड्स, अगर डायमंड बनना है तो बीबी के पैर भी खाने पड़ेंगे। मुझे आज अचानक एक याद आ गया, मेरे एक बड़े क्लोज फ्रेंड है, बड़ी अचानक सी बात याद आई है, उनकी फैमिली मेरा बहुत आना जाना है, करीब आठ दस साल पहले की बात है। मैंने किसी काम से उनको फ़ोन किया, उनकी वाइफ ने फ़ोन उठाया। मैंने कहा भाभी जी कहाँ है भाई साहब? उनका मूड कुछ खराब लग रहा था, कहते पता नहीं कहाँ गए, कहीं गए हुए होंगे, सुनते तो है ही नहीं। मैंने कहा क्या हो गया आज गुस्सा क्यों? उनका जवाब इतना मजेदार था कि मैं इनको क्या कई फ्रेंड्स को आज तक बताता हूँ। कहने लगे कुछ नहीं, जरा सी बात पे गुस्सा हो जाते हैं, हमारी लड़ाई हो गई, मैंने एक लात मार दी तो कौन सा बड़ा काम किया। और ये बिल्कुल सच्ची बात बता रहा हूँ फ्रेंड्स में। फ्रेंड्स, सेल का एक ही कंसेप्ट है, meet more people, meet more people, meet more people.
भगवान।
हमारे सामने और कोई रास्ता भी नहीं है, हमें काम करना है। दो ही चीज़ है, या तो नेक्स्ट ईयर मैं वहां पीछे जाकर बैठ जाऊं या फिर से आगे आऊं। अगर मुझे इज्जत प्यारी है, मुझे अपना अर्निंग को बनाए रखना है। आज मेरे बच्चे सोचते हैं कि मेरे बच्चे आज स्पेशली मेरे साथ दिल्ली से आए हुए हैं कि मम्मी पापा स्टेज पे होंगी, इनको भी अच्छा लगता है कि इनके पेरेंट्स की इज्जत होती है। अगर मुझे सब बनाए रखना है तो फ्रेंड्स काम तो करना ही पड़ेगा, इंस्टीट्यूट के बताए रास्ते पर चलना ही पड़ेगा। मेरे सामने कोई चारा नहीं है और मैं करने के लिए तैयार हूं। मैं हमेशा मानता हूं यह इंस्टीट्यूट हमें धार लगा रहा है, जो ये कह रहे हैं इन्होंने कर लिया है, ये कर चुके हैं। हमारा अच्छा, हमारा क्या जाता है, इन्होंने कहा पांच आदमी से मिलो, बात करो, पॉलिसी सेल होगी। इज्जत किसकी दांव पे लगी है, हमारी या इंस्टीट्यूट की? मेरे लिए इंस्टीट्यूट सब कुछ है। मैं अगर कुछ भी हूं तो इसी कारण से हूं कि मैं इनका कहा हुआ कर रहा हूं। इनके हर कोर्स में बेसिक हो, एडवांस हो।